अठारह सौ सत्तावन का आपने बड़ी तफसील से जिक्र किया कि कैसे मिला जुला स्ट्रगल था और उसमें भी Muslims का अपनी अपनी पॉपुलेशन से बहुत ज़्यादा परसेंटेज में रो, रोल था, ये आपने बयान किया।
भाईजान उस जी जी जी।
हम थोड़ा सा आगे चलते हैं।
हाँ नहीं, मैं जरा सा यहां बता दूं, जो सारी दुनिया के एक्सपर्ट्स हैं उन्होंने अपनी किताबों में रिसर्च में लिखा है मुसलमान put in put in weight more than their count.
जी
उन्होंने कुर्बानियों में उससे ज्यादा वजन रखा जो जितनी उनकी गिनती थी।
बिल्कुल।
और मैंने वो हार्ड कॉपी जमा किए हैं।
अच्छा, डॉक्यूमेंट्स को।
जी जी
अब हम चलते हैं उसके बाद में, उसकी अगली सदी में बहुत ज़्यादा आइडियोलॉजिकल फॉर्मेशन शुरू हुए, है ना, बिल्कुल।
जी जी
और फिर हम देखते हैं कि कांग्रेस ने ज़ोर पकड़ा, Indian National Congress ने, साथ साथ Hindu Mahasabha भी चल रही थी, Muslim League फॉर्म वो चल रही थी, कम्युनिस्ट आंदोलन अपनी तरीके से चल रहा था। अब ये जो हम सब्जेक्ट पे आते हैं कि उन्नीस सौ सैंतालीस को हिंदुस्तान की आज़ादी से बीस तीस साल पहले से लेके उस दौर तक एक किस्म का कश्मकश का दौर गुजरा पूरा के पूरा।
जी जी
एक तरह के लीडर ऐसे थे कि जो जेलों में जाते रहे, अवाम जेलों में जाती रही, तकलीफ़ें उठाती रही, फिर उनमें इख्तिलाफ भी रहे। सुभाष चंद्र बोस का कुछ और नज़रिया बना, लेकिन बहरहाल उन्होंने बहुत बड़ी बड़ी कुर्बानियाँ दी, उसमें भी मुसलमान बड़ी तादाद में शामिल रहे।
जी जी जी।
बल्कि
आप कोई एक उदाहरण लीजिए, नेताजी सुभाष चंद्र बोस को मुसलमानों ने कैसे उनको अफगानिस्तान से जर्मनी भिजवाया, वो आप अगर पढ़ेंगे, आप अगर वो जानेंगे।
जी जी हाँ,
तलवार तलवार एक परिवार जि, जिसने जिनका अड्डा था अफगानिस्तान और पेशावर के अंदर, जिनका बिजनेस था, उन्होंने जो लिखा है वो फ्री डाउनलोड कर सकते हैं आप।
हम ये बात करना चाहते हैं कि फिर उसके बाद में ये नज़रिया आया जिसको कि आइडियोलॉजिकल फॉर्मेशन हुआ, जो पॉलिटिकल थियरी है हिंदुत्व की। मतलब एक तो चीज़ थी कि हिंदू था साथ में थे, मुसलमान साथ में थे। एक ये थी कि मुसलमान भी अपने मज़हब से बहुत जुड़े हुए, बहुत मोहब्बत करते थे, हिंदू भी अपनी रिवायतों से बहुत ज़्यादा चिपके हुए थे, बहुत मोहब्बत कर रहे थे, पकड़ के रखा था और साथ साथ में लड़ रहे थे अंग्रेज़ों से, ठीक है। फिर ये आइडियोलॉजी आई हिंदुत्व की, और आज जो है वो आइडियोलॉजी पॉलिटिकल डिस्पेंसेशन उसको फॉलो कर रहा है और इस डायरेक्शन में बढ़ रहा है कि ये जो कॉन्स्टिट्यूशन आपका बना पचास में, फोर्टी नाइन में, ये कॉन्स्टिट्यूशन जिसका बेसिक स्ट्रक्चर तब्दील नहीं हो सकता और जो कि सेक्युलर है, उस कॉन्स्टिट्यूशन के उस बेसिक स्ट्रक्चर को भी तब्दील करने की बातें अब हो रही हैं और वो कह रहे हैं कि बनेगा नहीं, ये तो ऑलरेडी हिंदू राष्ट्र है।
जी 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 हाँ।
तब ऐसे हालात में मतलब
तो फिर क्यों कत्ल कर रहे हो अगर ये हिंदू राष्ट्र है तो? क्यों कत्ल कर रहे हो? जी जी।
बिल्कुल ठीक है। अब ऐसे हालात में क्या होता है, इंटरनलाइजेशन का एक प्रोसेस शुरू हो जाता है।
नहीं। जी जी।
खुद मुसलमान और दूसरी जो माइनर, हम भी समझना हम भी हम भी ऐसा समझना शुरू कर देते हैं इंटरनल माइनॉरिटीज कि भाई खुदा न खास्ता भाई हमारे कुछ बुजुर्गों ने ये पार्टीशन करवा दिया और अब हम भुगत रहे हैं उसका नतीजा।
यानी अंदर आपके एक पेट होती झूठी झूठी एक आप उसको जी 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 जी। मैं आपको जो जो उस ज़माने के दस्तावेजों से बताना चाहता हूँ, ये देश हिंदुओं का है, ये सबसे पहले 1888 1889 के आसपास दो ऊंची जाति के कायस्थों ने बंगाल का दिया, उनका नाम था राजनारायण बसु, जो नाना थे अरविंदो घोष के, और नाभा गोपाल मित्रा जो इनके दोस्त थे। इन्होंने सबसे पहले हिंदू मेला लगाना शुरू किया और ये कहा कि ये आर्यंस का देश है, हिंदू आर्यंस होते हैं और यहाँ हिंदू, ये बुनियादी तौर पे हिंदुओं का देश है। इसका मतलब है ये मुसलमान मुसलमान का देश नहीं है, ये सिखों का देश नहीं है, ये ईसाइयों का देश नहीं है। हाल ये अभी वो नहीं कह रहे हैं कि सिर्फ हिंदू रहेंगे, वो इनको मानने वाले आगे जब ये इन, ये जो हिंदू मेला चलाते थे वो सारी जगह, सारे हिंदुस्तान में, सारे हमारे देश में Hindu Mahasabha बन गई। और उसी वक्त अंग्रेज भी चाह रहे हैं कि Hindu Mahasabha बन जाए, Muslim League भी बन गई। ये इन्होंने इन्होंने क्या किया कि नंबर एक देखिए, पहला स्टेज आता है ये सिर्फ हिंदुओं का राष्ट्र है, उसके बाद दूसरा स्टेज आ जाता है कि मुसलमानों को यहाँ से निकालो, और ये सन 1906 में कर देते हैं। सबसे पहले Muslim League की थियरी तो सन 1940 यानी सन 1937 के बाद जब वो जो सिंध सिंध Muslim League की कॉन्फ्रेंस होती है वहाँ पहले बार प्रस्ताव पास होता है और 22-23 मार्च 1900 1940 को प्रस्ताव पास हो जाता है। लेकिन इससे कोई Muslim League का गुनाह कम नहीं होता है। लेकिन मैं आपको बता रहा हूं, जो आप महसूस करते हैं मुजरिम, जो मैं महसूस करता था मुजरिम, मैं महसूस कर सकता था कि हम जिम्मेदार हैं, बिल्कुल उससे बाहर आ जाइए। सन 1906 के अंदर एक बहुत बड़ा भाई परमानंद, आर RSS तो थी नहीं, Hindu Mahasabha का लीडर है, आर्य समाज का लीडर है, कांग्रेस का लीडर है, वो सन 1906 में अपनी जीवनी में लिख रहा है कि मुसलमानों को सबको भगा दिए जाना चाहिए अफगानिस्तान, और उस पूरे पूरे जो वो पठानी इलाका है उसे हिंदुओं को यहाँ आ जाना चाहिए, सन 1906 में, सन 1906 में।
बहुत पहले।
उसके बाद सन उन सिंध के पीछे जो है उनको सबको निकाल दीजिए। उसके बाद भाईजान आप आप पागल हो जाएंगे जो मैं आपको अगली बात बताने जा रहा हूं। लाला लाजपत राय, लाला लाजपत राय सन 1924 में कह देते हैं कि हमने मुसलमानों को, हिंदुओं को अलग करना है, मुसलमानों के साथ हमको नहीं रहना, हम मुसलमानों को एक नहीं चार से ज्यादा पाकिस्तान देने के लिए तैयार है।
ये ये हिस्टोरिकल रिकॉर्ड्स है।
भाई साहब, ट्रिब्यून के अंदर, ट्रिब्यून के अंदर 14 दिसंबर सन 1924 और 23 दिसंबर सन 1924 को दो किस्तें लिखी हैं उन्होंने। ये माइक्रोफिल्म आपको कहीं भी मिल जाएगी। मेरी जो स्कीम है पाकिस्तान बनाने की, उसमें हम मुसलमानों को चार स्टेट दे सकते हैं, पठान प्रोविंस दे सकते हैं, वेस्टर्न पंजाब दे सकते हैं, सिंध दे सकते हैं, ईस्टर्न बंगाल दे सकते हैं, और उसके अलावा जहां भी मुसलमान बड़ी तादाद में हैं वहां दे देंगे उनको हम पाकिस्तान। पाकिस्तान कह रहे हैं वो, समझ गए? और उसके बाद, उसके बाद 1924 जनाब,
ये किस साल की बात हो रही है? रिपीट कर चालीस से भी पंद्रह साल पहले, यानी चौदह साल
40, हाँ। और दूसरी बात मैं आपको बता दूं, RSS इस देश में जो हिस्टोरियन है, जो ईमानदार हिस्टोरियन है, मेरी तरह के जो हिस्टोरियन है, मेरी तो खैर औकात क्या है, जो दूसरे लोग हैं, हरबंस मुखिया जी हैं, अपनी पेमिला जी हैं, वो हैं जी, वो हैं, तो इन लोगों को बोलते हैं तो कम्युनिस्ट और बिके हुए हैं।
प्रोमिला जी।
वो दो हिस्टोरियन को हिंदू हिस्टोरियन मानते हैं, एक है आरसी मजुमदार जी और एक है जादूनाथ सरकार जी। आरसी मजुमदार जी ने लिखा है सन 1920-25 के आसपास कि जिन्ना की थियरी, टू नेशन थियरी के आने से पहले राजनारायण बसु नाबा गोपाल मित्रा ने टू नेशन थियरी दे दी थी। कितने साल पहले? More than half a century.
ओ ओ
ये Shamsul Islam नहीं कह रहा है, ये कोई मुल्ला नहीं कह रहा है, ये कोई कम्युनिस्ट नहीं कह रहा है। आरसी मजुमदार जिसको RSS बोलती है, ये एक ट्रू भारतीय इतिहासकार है। उसके बाद भाईजान सन 1937 के अंदर Savarkar साहब आ चुके हैं 21 के अंदर जेल के बाहर। उन्होंने, उनको कहा गया था कोई, कोई आप राजनीतिक काम नहीं करेंगे, राजनीतिक काम कर रहे हैं, उनको Hindu Mahasabha ऑर्गेनाइज करने की इजाजत दी जाती है। वो अंग्रेजों से 50 रुपये महीना वजीफा वसूल रहे हैं, समझ गए आप? 50 रुपये वजीफा वसूल रहे हैं अंग्रेजों से, उसको बढ़ा के 60 रुपये कर दिया जाता है। मतलब कुछ पैसे का इधर उधर भी हो सकता है, लेकिन वो बढ़ा दिया जाता है। वो सन 1937 में Hindu Mahasabha की लीडरशिप अपने हाथ में ले लेते हैं अहमदाबाद के, उसमें अहमदाबाद के अधिवेशन में सदर, सदरीय जो क्या होता है, एड्रेस होता है। भारत में झगड़ालू दो कौम रहती हैं, हिंदू और मुसलमान। एंटागोनिस्टिक, एंटागोनिस्टिक का जरा मीनिंग जाके देख लीजिए जी।
सरप्राइजिंग बात है ये। अब जो फैक्ट्स हैं वो तो कुछ और बता रहे हैं, ये कह रहे हैं झगड़ालू कौम है।
हाँ हाँ, वो ये कह रहा है कि ये लगातार लड़ने वाले दो कौम हैं।
The nation itself must जी, और ये कभी भी एक नहीं हो सकती हैं। और उसके बाद 14 अगस्त उन्नीस सौ सैंतालीस को RSS का अखबार है, उसका नाम है ऑर्गेनाइजर, 14 अगस्त को जो एडिटोरियल लिखता है वो कहता है अगर कोई बेवकूफ़ है जो ये कहता है कि ये देश हिंदू मुसलमानों को मिलकर बना है, ये सिर्फ हिंदुओं का देश है। और सुन लीजिए, it must be built Hindustan, only the Hindus form the nation and the national structure must be built on the safe and sound foundation. सिर्फ हिंदू इस राष्ट्र को बनाते हैं और हिंदुओं की जो भी सोच है उसके स्ट्रक्चर पर यह देश होना चाहिए। The nation itself must be built upon up of Hindus on Hindu traditions, culture, ideas and aspirations. लेकिन इनकी हिंदू की परिभाषा क्या है? 26 नवंबर 1949 को भारत की संविधान सभा ने, कॉन्स्टिट्यूएंट असेंबली ने भारत का संविधान पास किया। चार दिन के बाद RSS एक चार कॉलम का एडिटोरियल लिखता है कि हमको ये मंजूर नहीं है, हमको मनुस्मृति चाहिए।
एक थोड़ा सा इसको और कनेक्ट करेंगे कि 40 तक तो हम पहुंच गए, अब उसके बाद में एक तरह से कम्युनल पॉलिटिक्स बड़ा फॉर्म होना शुरू हो गई भारत में।
जी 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 हम्म जी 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 जी
अब एक किस्म का गुबार फैलना शुरू हुआ।
हम्म
मुसलमान भी थोड़े से सम, कुछ मुसलमान यकीनन चाहते थे पाकिस्तान बने, बहुत सारे मुसलमान ये नहीं चाहते थे कि उनका मुल्क टूटे, उनकी स्कीम ऑफ थॉट में ऐसा कुछ था नहीं।
हम्म हम्म जी
और इसके सबूत आपने एक के बाद एक के बाद एक अपनी किताब में दिए हैं, जिसमें कि सबसे बड़ी ऑर्गेनाइजेशंस जो Muslims की थी, Jamiatul Ulema Hind, उसने मुखालफत कर दी। हम कहते हैं कि मजहबी मुसलमानों का जो ग्रुप था, आलिमों का एक ग्रुप था, उन्होंने टूथ एंड नेल मुखालफत की कि भाई हमको तो एक यूनिफाइड नेशनलिटी के साथ रहना है।
हाँ जी। हाँ, आलिमों का, जी। जी।
एक इसके अलावा एक के बाद एक आपने बहुत सारी चीज़ें गिनाई हैं।
जी भाई साहब, अहरार इस्लाम, Momin conference, Shia political conference, Muslim Majlis.
हाँ जी। अगर अगर मैं एक चीज़ पूछना चाहता हूँ कि अगर तो उस वक्त जो इलेक्टोरेट था, अगर वो एडल्ट एडल्ट फ्रेंचाइज होती, ओपन एडल्ट फ्रेंचाइज, कि हर हिंदुस्तानी जो एडल्ट है उसको प्री पार्टीशन जो जो आज है वो तीन इलेक्शन हुए थे शायद उससे पहले, पार्टी आज़ादी से पहले, हाँ है ना, तीन इलेक्शन हुए, छियालीस, हाँ, तो उस उन तीनों में बतौर ख़ास जो आखिरी हुए, हाँ हाँ
जी हम्म हम्म हाँ जी, जो आज है, जो आज है जी, सन उन्नीस सौ सैंतीस जी हाँ जी जी मैं बता देता हूँ। बात यह है कि सन उन्नीस सौ सैंतीस का जो चुनाव हुआ था उसमें Muslim League जीरो, सारे सारी जगह कांग्रेस जीती। उसके नतीजे में नौ स्टेट्स में या सात स्टेट्स में कांग्रेस के मंत्री मंत्री मिनिस्ट्रीज बन गई थी।
जी हाँ,
ये जो छियालीस का चुनाव हुआ, ये ये भी सन उन्नीस सौ पैंतीस के एक्ट के तहत हुआ। इसमें किन लोगों को वोट देने का अधिकार था? वकीलों को, जो इनकम टैक्स देते हैं, जो जमींदार हैं, जो डिग्री होल्डर हैं, या जो अंग्रेजों की गुड बुक के अंदर है। हैं?
ऐसे मुस्लिम तो कितने होंगे, बहुत कम होंगे
नहीं, देखिए, सारे देश के अंदर सत्रह से अठारह परसेंट लोगों को वोट देने का अधिकार था सारे देश की आबादी में।
सारे हिंदुस्तानियों।
और मुसलमानों में तो क्योंकि डिग्री होल्डर कम थे, जमींदार बहुत कम थे, वकील कम थे, टैक्स पेयर कम थे। यूपी यूपी और बिहार के अंदर ये संख्या लगभग सात प्रतिशत की थी, यानी सौ मुसलमानों में से सात मुसलमानों को वोट देने का अधिकार था। और इनमें भी बहुत सारे लोगों ने Muslim League के खिलाफ वोट दिया होगा। हम हम ये मान के चल रहे हैं कि ये सारे के सारों ने Muslim League को वोट दिया। तो Muslim League क्योंकि मुसलमान मुसलमान का अलग कॉन्स्टिट्यूएंसी था, तो ये सात परसेंट लोगों ने Muslim League को जितवा दिया। इसीलिए जब Muslim League 22-23 मार्च 1940 को लाहौर के अंदर प्रस्ताव पास करती है टू नेशन थियरी का और पाकिस्तान चाहिए, 25 दिन के अंदर इस देश की मुसलमानों की सारी जमीन बेस्ड ऑर्गेनाइजेशंस, 18 ऑर्गेनाइजेशंस जो मुसलमानों के 90 परसेंट को रिप्रेजेंट करती हैं, वो दिल्ली के अंदर एक इजलास बुला लेती हैं। वो क्या प्रस्ताव पास करते हैं भाई साहब, जरा सुन लीजिए। सबसे पहला प्रस्ताव पास करते हैं कि इस देश में एडल्ट फ्रेंचाइज का पर होना चाहिए। एडल्ट फ्रेंचाइज हो जाएगा, यानी हर मुसलमान को वोट देने का हक हो जाएगा, तो आरएस Muslim League खत्म हो जाएगी।
Shamsul Islam साहब, आपकी इतनी जज्बाती और मालूमात से भरी हुई बातों को सुनने के बाद मुझ में और मुझ में ही नहीं, हमारे देखने वालों में जो बहुत सारे ख़वातीन हैं, जो मर्द हैं, जो यंग हैं, जो ओल्ड हैं, सबके जहन में एक सवाल ज़रूर पैदा होता है कि इतना इतना जो एक तरह का हेट्रेड का माहौल इतने अरसे से फैलाया गया, चलाया गया, तो क्या ये हेट्रे हेट्रेड ये दरअसल रुकेगी सिर्फ दो हिंदू और मुसलमान पे आके कि क्या निशाना सिर्फ मुसलमान है या पूरा हिंदुस्तान है?
नहीं, देखिए एक चीज,
इस पर हम अपनी बात को कंक्लूड करना है।
जो ऑर्गेनाइजेशन ये कहती है कि हम मनुस्मृति को लेकर आएंगे, मनुस्मृति मुसलमानों के खिलाफ नहीं है, ईसाइयों के खिलाफ नहीं है, सिखों के खिलाफ नहीं है, जैनियों के खिलाफ नहीं है। वो हिंदू औरत को इंसान नहीं मानती है, वो शूद्रों को इंसान नहीं मानती है, है ना। अब हम हमने क्या करना है, नंबर एक बात, गिल्टी कॉन्शियस से बाहर निकल कर आना है, नंबर एक बात। दूसरी बात, आप बराबर के हिस्सेदार हैं। इतिहास इस देश को बनाने में जितना हमारा हिस्सा है वो किसी से रत्ती भर कम नहीं है, बल्कि मनो ज्यादा है, इसको समझ लीजिए। और तीसरी बात समझ लीजिए, अगर इस देश की डेमोक्रेसी और सेकुलर ढांचा बचेगा, ये देश बचेगा तो मुसलमान भी बचेंगे।